क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी सोच आपकी जिंदगी को कैसे बदल सकती है? क्या आप जानते हैं कि आपके अवचेतन मन में इतनी शक्ति है कि वह आपकी हर समस्या का हल दे सकता है और आपके सपनों को हकीकत में बदल सकता है? आज हम बात करेंगे डॉक्टर Joseph Murphy की प्रसिद्ध किताब the power of your subconscious mind की, जो बताती है कि आपका अवचेतन मन आपकी जिंदगी को पूरी तरह बदल सकता है। अवचेतन मन क्या है? आपका मन दो भागों में बटा होता है। एक, चेतन मन, कॉन्शियस माइंड, जो निर्णय लेता है और सोचता है। दो, अवचेतन मन, सबकॉन्शियस माइंड, जो हर भावना, विश्वास और आदत का भंडार है। अवचेतन मन एक विशाल ऊर्जा है जो वही करता है जो आप उसे सिखाते हैं। अगर आप उसे सकारात्मक सोच और विश्वास देते हैं तो वह आपको सफलता दिलाता है, लेकिन अगर आप नकारात्मकता से भरते हैं तो वह आपकी जिंदगी में रुकावटें पैदा करता है। अवचेतन मन कैसे काम करता है? डॉक्टर मर्फी कहते हैं कि आपके विचार बीज की तरह होते हैं। सकारात्मक बीज सफलता, खुशियां, सेहत। नकारात्मक बीज डर, असफलता, तनाव। जो विचार आप अपने अवचेतन मन में डालते हैं वह उसी के अनुसार आपकी जिंदगी को ढालता है। अवचेतन मन का उपयोग कैसे करें? एक, सकारात्मक सोच अपनाएं। अपने अवचेतन मन को सकारात्मक संदेश दें, जैसे मैं सफल हूं, मुझे हर चीज में खुशी मिलती है। दो, ध्यान और पुष्टि, एफर्मेशंस। रोज सुबह और रात को खुद से सकारात्मक बातें कहें। ये बातें आपके अवचेतन मन में गहराई तक जाती हैं। तीन, कल्पना, विजुअलाइजेशन। अपनी इच्छाओं को पहले अपने मन में देखें, जैसे आप अपनी मनचाही नौकरी कर रहे हैं, खुशहाल जिंदगी जी रहे हैं। चार, डर को दूर करें। डर और नकारात्मकता को अपने अवचेतन मन से निकालें। डर सिर्फ एक भ्रम है। सफलता की कहानियां। मर्फी ने कई कहानियां साझा की है, जैसे एक बेरोजगार व्यक्ति ने अवचेतन मन का उपयोग कर अपनी मनचाही नौकरी पाई। एक बीमार व्यक्ति ने सिर्फ सकारात्मक सोच से अपने स्वास्थ्य को सुधार लिया। महत्वपूर्ण संदेश एक, आप वही बनते हैं जो आप सोचते हैं। दो, अवचेतन मन में विश्वास का बीज बोए। दो, अपने डर और संदेह को दूर करें। तो दोस्तों, अगर आप अपनी जिंदगी में बदलाव लाना चाहते हैं तो the power of your subconscious mind को पढ़ें और उसकी शिक्षाओं को अपनाएं। याद रखें, आपका मन आपकी सबसे बड़ी ताकत है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें।